और इस वाकते एक और कॉलर है मीना जी ने हमें कॉल किया है राजधानी दिल्ली से मीना जी क्या सवाल करना चाहती है आप नमस्कार जी आदार मीना जी कैसी है ठीक है मेरी मदर है 65 एक तो उनकी एक कमर से वो तो इनस चाहती जो पैर तर जाती है बहुत दर्द करती है उन्जे जी ठीक है और दूसरा सवाल उनकर यह है कि उनको बीटी जी दिकत है और उनको फिर में बाद वो गिर गेके चोट लगी तो डॉक्तर नोता है उनके सिर में खुन जम जिया है तो किस टेम वो ब्योश हो जाती है जी ओमर कितनी है उनके 65 65 जी एक तांग की बड़ी प्रॉल्म है उनको एक तांग कमर से होती ही नीचे पैर तक बहुत दुख दिया है कापी इलाज कराया पर कहीं कोई आराम दिया तुसरा वीटीची भी है और सिर में कहते हैं जिर्ग इंठेक बारी तो खुन जमा हुआ है तो वो भ्योश हो जाती है कई बार फिर फोड़ी बार उनको पानी बारी डालते हैं वीटीची मुझे बोली डालते हैं तो वो नॉर्म लोगी प्रॉली बड़ी महरवानी होगी क्याती है अब अच्छा लगा आप अपनी मा की इतनी फिकर कर रही है और इनकी दोनों रोग ठीक हो सकते हैं देखिए जो हमारे कमर से लेकर टांगों की तरफ कोई दर्द होता है नर्व में तो इसे साइटिका कहते हैं हमारी कमर की डिस में वो रग दब जाती है जो खून सप्लाई करने के लिए टांगों की तरफ जाती है मोटी नर्व होती है इतनी मोटी मेरी उंगली की बराबर तो वो दब जाती है तो इसके लिए एक तो घर में वैस्टन टौैलेट होना चाहिए चो अपनी जरुरत वो उस पर बूरी करें नहीं है तो लगवा लिजे तो ब की महीने फाइदा हो जाता है तो वो तीन चार महीने इलाज करें ताके इस से निजात मिल सके ममी को आपकी और यह जो ब्लेट पेशर और यह खून का जमना यह चर्बी का जमना यह चर्बी का होना यह हार्ट ब्लॉकिश होना यह सब के लिए बहुत अच्छा एक नस्खा ह जैतून का सिर्का जैतून का सिर्का जो है ये लिक्विड है और इसे तीन चमच रोजाना पानी में मिला कर आप उन्हें पला दिया करिए आपकी सारी समस्यागा निदान मुम्किन है